उड़द की दाल में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है और इसकी तासीर भी गर्म होती है, इसलिए सर्दियों में उड़द की दाल खाना काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। आज मैं urad dal ke laddu बना रही हूँ तो मैं किस तरह से बनाती हूँ? लड्डू बनाने के लिए मैंने उड़द की दाल को अच्छे से धो लिया था, धो के सुखा लिया था और अब मैं इसको भून रही हूँ बिना घी के, ऐसे ही ड्राई रोस्ट मैं इसको कर रही हूँ। ये भून चुके हैं, एक प्लेट में खाली कर लेंगे जब ये ठंडा हो जाएगा। मैंने अब ठंडा होने के बाद इसको पीस लिया है। देखिए बहुत बारीक नहीं किया है, इस तरह का आपने भी पीसना है। बस इसे एक तरफ रख लेते हैं और अब हम उसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल के गोंद को फुला लेंगे। गोंद को हम मीडियम फ्लेम पर गोंद फुलाएँगे। जब गोंद अच्छे से फूल जाएगा तो इसे भी हम क्रश कर लेंगे। इसको भी बारीक बारीक सूजी की तरह हम बना लेंगे। गोंद यदि अच्छे से पका होगा नहीं होगा तो ये बारीक नहीं होगा, इसलिए फुलाना, फुला रहे हो तो अच्छे से पकना ज़रूरी है, इसका फूलना ज़रूरी है। तो ये हमने बारीक कर लिया है और इसे भी हम एक तरफ निकाल लेंगे। ये उड़द की दाल है और ये है गोंद। आप देख रहे होंगे कितनी उड़द की दाल में मैंने कितना गोंद डाला है। और सेम कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा घी और ऐड करके इसमें मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डाल के उनको भी भून लूँगी। जब ड्राई फ्रूट्स को आप कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो अपने मनपसंद के, या फिर ड्राई फ्रूट को स्किप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारे किशमिश फूल चुके हैं और हमारे काजू भी का भी रंग बदल गया है। इसे हम दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। और दूसरी प्लेट में निकालने के बाद हम सेम कढ़ाई में थोड़ा सा और घी ऐड करेंगे, क्योंकि अभी हमने भूनना है आटा। तो अब हम इसमें गेहूँ का आटा डालेंगे। गेहूँ का आटा डाल के अच्छे से इसको भून लेंगे। जब इसका कलर बदल जाएगा, अच्छे से भुन जाएगा, तो इसे भी हम इसी में खाली कर लेंगे जिसमें कि हमने उड़द दाल और गोंद रखा हुआ है। तो इसी में हम खाली कर देंगे। जितना हमारा उड़द दाल है उतना ही हमने आटा लेना है, गेहूँ का बराबर मात्रा में लेना है। तो इधर सेम कढ़ाई में मैंने घी डाल दिया है, लगभग दो टेबल स्पून घी डाला है और, और उसके बाद मैंने इसमें गुड़ डाल दिया है। जितनी हमारी उड़द की दाल है उतना ही हमने गुड़ भी लेना है। और इसमें गुड़ डालने के बाद मैंने ये डेसिकेटेड कोकोनट डाल दिया है। आप कद्दूकस किया हुआ कोकोनट भी डाल सकते हो। और ये मैंने डाल दिए हैं भुने हुए जो हमारे ड्राई फ्रूट्स थे वो अच्छे से मिक्स कर देंगे इनको। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे अपना मिक्सचर जो कि हमने भून के रखा हुआ है। उड़द दाल, गेहूँ का आटा और गोंद सबको डाल के हम अच्छे से मिला देंगे। अब हमने अपनी गैस बंद कर दी है। गैस बंद करने के बाद हम इसे अच्छे से मिलाएँगे और जल्दी जल्दी मिलाएँगे ताकि ये ठंडा ना हो। मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे, क्योंकि घी और उड़द दाल का कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे लिए। घी डालने से उड़द की दाल अच्छे से डाइजेस्ट हो जाती है, इसलिए घी डालने की मैं कंजूसी बिल्कुल भी ना करें। घी डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये लगभग मिक्स हो चुका है और मिक्स करने के बाद हम अब लड्डू बनाने के प्रोसेस में आते हैं, क्योंकि ये मिक्स होके हमने इसको ठंडा नहीं करना है। ठंडा करेंगे तो ये सख्त हो जाएगा, इसलिए हाँ बस हमारे हाथ ना जलें, इस बात का ध्यान रखना है और गरम-गरम ही इसके लड्डू बनाने हैं। इसके लिए मैंने थोड़ा सा पोर्शन लेके मैं लड्डू बना रही हूँ। आसानी से इसके लड्डू बन जाते हैं और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, ताकत देने वाले लड्डू होते हैं। ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। इसलिए सर्दियों में इस बार आप ज़रूर ही इसे ट्राई करें, काफ़ी सस्ते में बन जाते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा और उनके साथ भी शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।